kanpur university के एग्ज़ाम्स को लेकर लगभग लगभग सारा सस्पेंस खत्म हो चुका है। अगर आप kanpur university से ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कोई भी आपने वोकेशनल कोर्स के लिए भी एडमिशन लिया है तो कुछ चीज़ें आपके लिए जानना ज़रूरी है। आपको ना पता हो तो मैं बता दूं, जहां बीते दो या तीन दिनों में ग्रेजुएट लेवल और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल स्टूडेंट्स ने kanpur university में ऑफलाइन मोड पर जाकर प्रोटेस्ट किया और लगातार एग्जाम्स को कैंसिल करने की और उनको प्रमोट करने की मांग की। वहीं यूनिवर्सिटी के एंड से ये चीज़ें साफ कर दी गई हैं कि बिना आपके एग्जाम को कराए हम आपको प्रमोट नहीं करेंगे। हालांकि यूनिवर्सिटी के एंड से एक चीज़ का भरोसा दिलाया गया है कि एग्जाम्स में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। सिलेबस के बारे में जानकारी करने पर यह पता चला है kanpur university ने जो चीज़ें दर्शाई है, सिलेबस इस बार बहुत ज़्यादा टफ नहीं होगा, बहुत बेसिक से क्वेश्चंस आने वाले हैं। हालांकि जब सिलेबस के बारे में ऑफिशियली चीज़ें पूछी गई क्या कितने क्वेश्चंस किस टॉपिक से आएंगे, इसके बारे में kanpur university ने ओपनली अभी कोई चीज़ नहीं बताई है। हालांकि ये चीज़ बताई गई है जहां पिछली बार सख्ती के तौर पर क्या होता था कि जब भी कोई एग्जाम सेंटर्स एग्जाम ऑर्गेनाइज कराता था तो उन एग्जाम सेंटर्स में नकल की जा रही है नहीं की जा रही है, नकल को रोकने के लिए जहां यूनिवर्सिटी टीम गठित करती थी, इस बार यूनिवर्सिटी ने ऐसा प्लान किया है, इस बार ऐसी कोई टीम गठित नहीं की जाएगी। जहां पे जो भी एग्जामिनेशंस हो रहे हैं वहां पर वहां के लोकल टीचर्स ही इस चीज चीज का ध्यान रखेंगे कि वहां पर नकल स्टूडेंट्स द्वारा ना की जाए। स्टार्टिंग में जहां यूनिवर्सिटी के एंड से ये बोला गया था कि अगर हालात यही रहे तो आपके एग्जाम्स को डिले किया जा सकता है, वहां बीसीए के एग्जामिनेशन पहले से स्टार्ट हो गए हैं। तो जहां यूनिवर्सिटी के एंड से ये चीज़ का आश्वासन दिया गया था कि अगर हाल यही रहा और अगर कोविड कोविड सिचुएशंस नॉर्मल ना हुई तो आपके एग्जाम्स को डिले किया जा सकता है, तो वहां पर आज उप मुख्यमंत्री वहीं पर उप मुख्यमंत्री द्वारा दिए एक बयान से एक चीज साफ हो गई है कि एग्जाम्स डिले नहीं होंगे। मुख्यमंत्री ने क्या बयान दिया है मैं एक बार आपको रीड करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पे न्यूज़पेपर अमर उजाला में एक छपा हुआ आर्टिकल है। उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने क्या बयान दिया है मैं आपको एक बार रीड करा देता हूं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश के सभी विश्वविद्यालय की परीक्षाएं जल्द से जल्द शुरू करा कराई जाए। राज्य में संबंधित विश्वविद्यालय के कुलपतियों को 15 अगस्त 2021 तक परीक्षाएं पूरी कराने का निर्देश दिया है। इसीलिए यह संभावना जताई जा रही है कि विश्वविद्यालय द्वारा जल्द ही सारी की सारी जो भी रिमेनिंग परीक्षाएं हैं उनके बारे में भी पैटर्न बना लिया जाए। मुख्यमंत्री ने अपने आदेश में यह भी कहा है कि यूपी के विश्वविद्यालय परीक्षा 2021 के परिणाम अगस्त के अंत तक घोषित कर दिए जाने चाहिए। इसके साथ ही विश्वविद्यालयों द्वारा परीक्षा आयोजित कराने समय कोरोना प्रोटोकॉल्स का पालन करना अनिवार्य है। कोरोना महामारी के वजह से इस बार परीक्षाएं अवधि डेढ़ घंटे से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर जैसे ही उप मुख्यमंत्री जी ने ये यहाँ पर बयान दिया है, बयान से एक चीजें साफ हो गई हैं जहां यूनिवर्सिटी एंड से पहले बताया गया था कि हो सकता है ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम्स को डिले किया जाए, वही साफ हो गई है कि एग्जाम्स को डिले नहीं किया जाएगा, एग्जाम अपने टाइम पे किए जाएंगे क्योंकि उनका रिजल्ट अगस्त लास्ट तक डिक्लेयर करना अगला सत्र सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा।